नमस्कार दोस्तों, रोहित है। दोस्तों, प्रीलिम्स आपके माथे पर है तो मैं आपसे दो तीन चीज बात करना चाहता हूं, क्योंकि जितने भी एस्पिरेंट हैं उनके पास अभी एक एंजाइटी का माहौल है। एंजाइटी का माहौल यह है कि सर कौन सा टेस्ट पेपर लगा लें। अगर टेस्ट पेपर लगाने से एग्जाम निकल जाता तो दुनिया 50-50 टेस्ट पेपर लगा लेता और एग्जाम को निकाल लेता। देखो, prelims has become very dicey. Prelims has become all about the strategy, how you strategize, आप कैसे अपने स्ट्रेटजी को अपनाते हैं। The moment you have a very nice and a proper in a streamlined and a chiseled strategy, the probability of the clearing prelims is very high. Now the point is how. I will have to substantiate my point. अब ध्यान से देखो, आप बहुत ऐसे हम कैंडिडेट को जानते हैं, आप लोग भी यार दोस्त जानते होंगे कि उसको पढ़ाई में और मेहनत में कोई तोड़ नहीं है, मेहनत बहुत कर रहा है। आप एक मैगजीन करके जा रहे हैं, वो दो दो मैगजीन करके जा रहा है, तीन तीन मैगजीन करके जा रहा है, बट फिर भी प्रीलिम्स में फेल कर रहा है, एग्जामिनेशन का टेम्परामेंट खराब हो रहा है। पिछली बार भी एक्स कोचिंग का, वाई कोचिंग का, लैम्डा और डेल्टा कोचिंग का पूरा टेस्ट पेपर लगाया, फिर भी प्रीलिम्स में नहीं हुआ। You will have a different state of the candidate. आप देखो कि प्रीलिम्स के 30 दिन पहले एक्टिव हुआ and they have cleared the prelims very easily, very आराम से। तो what is the difference between the two? Is the difference between the two is, is it of the mental ability? अगर आप मुझसे बोलेंगे कि मेंटल एबिलिटी का प्रॉब्लम है तो बिल्कुल भी मेंटल एबिलिटी का प्रॉब्लम नहीं है। अगर यूपीएससी का पेपर होता तो मैं एक झटके में मान भी सकता था कि ठीक है कुछ मेंटल एप्टीट्यूड का प्रॉब्लम होगा, पर एक स्टेट पीसीएस के एग्जाम को निकालने के लिए अगर आप नहीं निकाल पा रहे हैं और दूसरा सेट ऑफ द कैंडिडेट निकाल पा रहा है तो मेंटल एप्टीट्यूड का प्रॉब्लम नहीं है, वो कंप्लीटली एक स्ट्रेटजी का प्रॉब्लम है और उस स्ट्रेटजी को डिकोड करने की कोशिश करते हैं। देखो, दो तीन चीज को याद, याद रखना। अभी जो 40-50 दिन जो भी आपके पास है, आपको जी जान लगाकर मेहनत करना पड़ेगा, खूब मेहनत करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप अभी अभी जो मेहनत करेंगे तो आपको लगेगा कि बहुत मेहनत करना पड़ रहा है। तो एक होता है सीड, जिसको आप बीज बोलते हैं, और एक होता है फ्रूट। मत घबराओ, साइंस नहीं पढ़ा रहे हैं। अगर आप सीड को फ्रूट से तुलना करोगे ना तो फ्रूट हमेशा सीड से बड़ा है। उसी तरह से आप जो, आपके जो परिणाम आने वाले हैं, जो सफलता के रूप में जो परिणाम आने वाले हैं, अभी जो आप मेहनत कर रहे हैं, तपिश सह रहे हैं, जो मेहनत की भट्टी में तप रहे हैं, उससे कई गुना बड़ा होगा। जिस तरह से फ्रूट जो है सीड से बड़ा होता है। आपने अपने को वादा किया है, अपने स्वीटू और मीठू को वादा किया है कि डिप्टी कलेक्टर बनकर शादी करेंगे, परिवार वालों से आपने वादा किया है। जब आप किसी से वादा करते हैं तो आप एक आशा को जन्म देते हैं। जब आप उस वादा को निभाते हैं तो उस व्यक्ति का आप विश्वास अर्जित कर लेते हैं, परिवार वालों का विश्वास अर्जित कर लेते हैं, अपनी प्रेमिका का प्रेमी का विश्वास अर्जित कर लेते हैं। तो आशा को विश्वास में कन्वर्ट करने का एक बहुत बेहतरीन मौका है, इस मौके को मत खोइए। हम मानते हैं कि अगर आप मेरा वीडियो सुन रहे हैं तो आप मेहनत करने से पीछे नहीं हटते होंगे, पर हम लोग एक पागल की तरह एक भेड़ रेस बना हुआ है, जो भी हमको थोड़ा बहुत एक्सपीरियंस है प्रीलिम्स निकालने का, आपको हम बता रहे हैं।
कि it is not about the number of the test papers, it is never, it is मेहनत आपको करना पड़ेगा, उसका कोई विकल्प नहीं है। अगर आप मेहनत नहीं कर सकते तो वीडियो को पॉज कर दो, कुछ और एग्जाम का तैयारी करो, प्राइवेट सेक्टर में चले जाओ, because there is a cut throat competition and you will have to put you put all you have. जो भी आपके पास है आपको समर्पित करना पड़ेगा। नो द पॉइंट इज कि इतना तो ज्ञान दिए प्रभु, स्ट्रेटजी वाला बात बताओ, है ना, ज्ञान तो तुम बहुत पिला दिए। अगर हमको ध्यान से ठीक है तो देखो कुछ कुछ फैक्ट पे हम लोग बात करेंगे, हवा में बात नहीं करेंगे। अगर आप 68 की बात मुझसे करेंगे तो 68 में हम लोग जनरल मेल की बात करेंगे। देखो जनरल वालों, हमको कहने में कोई गुरेज नहीं है, कंपटीशन कठिन है। ओबीसी वालों का, ईडब्ल्यूएस वालों का उसका आसान है यार। लोग को लगता है कि दो ही नंबर का तो अंतर है, पर दो नंबर का बहुत अंतर है। हम जनरल कैंडिडेट हैं, तुम्हारी पीड़ा समझते हैं। ईडब्ल्यूएस भी नहीं, एकदम शुद्ध जनरल हैं, उनका एकदम राइट सही है, पर तुम्हारे साथ हम बोलना चाहते हैं कि अगर लोग छः घंटा पढ़ेगा तो तुम आठ घंटा पढ़ना, दबना मत पढ़ने में मत, क्योंकि इनके पास रिजर्वेशंस का ताकत है जो कि कंप्लीटली वैलिड है, कॉन्स्टिट्यूशनली वैलिड है, उनको चाहिए, पर हमारे पास नहीं है, आपके पास नहीं है। जान ज़्यादा लगाना, अगर ये छः घंटा पढ़ेंगे तो तुम दस घंटा पढ़ना, नौ घंटा पढ़ना, पर जान लगाना, वहां पर कंपटीशन ज़्यादा है। और नीचे जो ट्रॉल आर्मी है, I give a damn to your this opinion, जो सत्य है उसको तो बोलेंगे। तो ध्यान देना, खूब पढ़ना तुम लोग, क्योंकि तुम्हारे पास थोड़ा सा भी एल्बो रूम नहीं है गलती करने का, ठीक है। घर वाला भी नहीं सुनेगा, है ना, तो ध्यान रखना। अगर अड़सठवीं में देखोगे तो जनरल कैंडिडेट का कट ऑफ कितना गया है, इक्यानवे नंबर गया है। अगर महिला कैंडिडेट का देखोगे तो चौरासी नंबर गया है। मैं महिलाओं से भी कुछ बात करना चाहूंगा। अगर ईडब्ल्यूएस का देखोगे तो सत्तासी पॉइंट दो पांच नंबर का कट ऑफ है, भाई तीन नंबर का अंतर है, मोर देन इनफ है। एक नंबर पे तो हजार लोग आगे आ जाएंगे। अगर ईडब्ल्यूएस महिला का देखोगे तो there is a drastic change of इक्यासी पॉइंट टू फाइव नंबर। लड़की लोग बिहार में जितना सशक्तिकरण का मौका मिल रहा है इसको भुना लो, यूपीएससी लेवल ग्राउंड फील्ड रहेगा। दूसरे स्टेट में वही एकदम लेवल फील्ड है, यहां पर मौका है, अपने आप को इंपावर करो। इंपावर करोगी जीवन बहुत सहूलियत में बीतेगा। The moment you have the financial freedom you will have the call in each and everything. मेधा में आप सबसे बराबर हैं, थोड़ा सा मेहनत करिएगा। अब देखो अगर इक्यानवे नंबर पर सिलेक्शन हुआ है, जो कि पिछली बार बहुत ही टफ पेपर रहा है और बहुत अच्छा पेपर रहा है, नहीं तो रेलवे वाला सी ग्रेड डी ग्रेड आकर एकदम निकाल ले रहा था, लूसेंट टाइप का क्वेश्चन आ रहा था। इस बार भी पेपर उसी तरह का रहेगा। अब देखो हम कैसे निकाल सकते हैं। अगर आप साइंस में देखोगे कि साइंस में कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं तो तीस क्वेश्चन पूछे गए हैं। हिस्ट्री के कितने क्वेश्चन पूछे गए हैं तो तीस क्वेश्चन पूछे गए हैं। ज्योग्राफी के कितने क्वेश्चन पूछे गए, दस पूछे गए। पॉलिटी के कितने, दस क्वेश्चन, मोटा मोटी हम लोग लिख रहे हैं। इकोनॉमिक्स के ये कंप्लीटली पांच क्वेश्चन है, पांच में नाइन्टी परसेंट क्वेश्चन बजट और इकोनॉमिक सर्वे से है।
उसके बाद अगर आप बिहार स्पेशल देखोगे तो बिहार स्पेशल से 20 क्वेश्चन पूछे गए। आप करंट अफेयर का देखोगे तो मोटा मोटी 35 क्वेश्चन पूछे गए। आप मैथ एंड रीजनिंग कहोगे तो 10 क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो टोटल मोटा मोटी 100 क्वेश्चन हो जाता है, एक दो आगे पीछे होगा। हमको लाना कितना है? इक्यानवे नंबर लाना है। क्या प्रीलिम्स इतना डिफिकल्ट है? आप पागलों की तरह अंधा दौड़ मत करो। मेरा मानो एक काम करना, एकदम ऐसा भी नहीं कि हम कुछ रॉकेट साइंस बता रहे हैं, हम पहले भी आपको बता चुके हैं। अपना सिक्सटी एट का पेपर अपने सामने रखना। दुनिया से बेहतरीन टेस्ट पेपर आपके पास कुछ भी नहीं है मेरे बंधु। जो लड़का अपने पुराने साल के पेपर को अच्छे से एनालाइज कर लिया उसका सिक्सटी नाइन्थ में सिलेक्शन हो जाएगा। हम इसलिए बोल रहे हैं कि रिस्पॉन्सिबली बोल रहे हैं। हम अपने जीवन में प्रीलिम्स फेल किए हैं, एक बार किए हैं तो उसका अनुभव तुमको बता रहे हैं। अगर तुमने टेस्ट पेपर को अच्छे से एनालाइज कर लिया तो कोई भी एग्जाम अगर तुम देखोगे तो उसको टेस्ट पेपर को एनालाइज करो, क्योंकि ये वो टेस्ट पेपर है जो आपने एग्जाम इन्वायरमेंट में दिया, जब एग्जाम इन्वायरमेंट में जाकर आपने दिया। ये वो टेस्ट पेपर है जब आपकी तैयारी आप उस समय पूरा करके गए थे और आपने अपना टेम्परामेंट को लूज कर दिया, आपकी तैयारी नहीं थी, रिवीजन को लूज किया। जो भी फैक्टर है, ये वो पेपर है जो आप उस दिन परफॉर्म करके आ गए हैं। अब इस पेपर को एनालाइज करने की तुम कोशिश करो। इस पेपर के साथ तीन घंटा देना, हड़बड़ी में मत एनालाइज करना, तीन घंटा पेपर के साथ देना। आप देखोगे कि इस पूरे सेगमेंट में कोई कोई सेगमेंट में आप मार खाए होंगे। जैसे देखो, हमको पास करना है, अगर तुम हमारा साइंस का तुम वीडियो फॉलो करते हो तो क्या हम बाईस क्वेश्चन नहीं लेके आ सकते थे सही सही? अगर आप हिस्ट्री देखते हो तो तीस क्वेश्चन है, हम लोग एनालाइज करते हैं, बीस क्वेश्चन एक सीरियस कैंडिडेट उस पेपर में आराम से ला सकता था। ज्योग्राफी मानते हैं कि थोड़ा सा अगर हमको नहीं आता तो दो क्वेश्चन तो तुम ज्योग्राफी सही कर सकते थे। रेजोनेंस में कल से हम ज्योग्राफी लेके आ रहे हैं, क्योंकि दस क्वेश्चन पूछा है तो ज्योग्राफी में मेरा टारगेट रहेगा कि दस में तुम आठ सही करो। पॉलिटी मानते हैं कि अगर कोई लड़का प्रीवियस ईयर क्वेश्चन का केवल क्वेश्चन करके चला जाता तो पांच क्वेश्चन सही कर लेता। इकोनॉमिक्स में हम तुमको बोलेंगे कि इकोनॉमिक्स में स्ट्राइक रेट तुमको बहुत ज्यादा होना चाहिए था, तुमको पांच में पांच सही करना चाहिए था, क्योंकि बजट और इकोनॉमिक सर्वे से क्वेश्चन पूछता है। फिर भी हम बोलते हैं कि दो क्वेश्चन तुमने इकोनॉमिक्स में सही कर दिया। अगर आप बिहार स्पेशल की बात करेंगे तो आप मेरे वीडियो से सत्रह क्वेश्चन सही कर सकते थे, बट बटक बतक मियाँ वगैरह हटा के ऑन रिकॉर्ड बोल रहे हैं। आप जाकर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन हमारा खोलो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो वीडियो हमने यूट्यूब पर डाला है उसको देखो और अड़सठवीं का क्वेश्चन खोलो। नहीं होगा तो कमेंट बॉक्स में आके हमको गाली लिख देना, ठीक है। सत्रह क्वेश्चन तुम वीडियो से मार सकते थे सही। करंट अफेयर अगर तुमने कोई एक मैगजीन कर रखा है तो करंट अफेयर में कितना भी तुमको कम नंबर लेके तुम आ सकते थे। तो यार पच्चीस क्वेश्चन नंबर नहीं लेके आते तो मानते कि बाईस ही क्वेश्चन तुम सही कर लेते, बाईस तो कर लेते, तुमको तेरह क्वेश्चन का एल्बो रूम दे रहे हैं। अब जोड़ो, सात दो नौ दो ग्यारह पाँच सोलह दो अट्ठारह दो बीस, बीस की शून्य हाथ में लगा दो, दो दो चार एक पाँच दो सात दो नौ, नब्बे नंबर नहीं, दो दो चार पाँच नौ दो ग्यारह सात अट्ठारह, अट्ठारह दो बीस की सुना हाथ में लगा दो, दो दो चार एक पाँच, पाँच दो सात, नब्बे नंबर। कट ऑफ कितना गया? इक्यानवे नंबर तुम्हारा कट ऑफ गया है। ये हम तब तुमको बता रहे हैं कि जब एकदम जो लो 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 हम करके देख रहे हैं उसके हिसाब से अगर तुमको बता, अच्छा नब्बे नंबर हुआ। मैथ एंड रीजनिंग अगर दस क्वेश्चन है भाई, तो मैथ एंड रीजनिंग में अगर इंजीनियरिंग बैकग्राउंड है तो तुम्हारा कितना भी नसीब फूटेगा तो तुम पांच क्वेश्चन सही कर दोगे। अगर मानते हैं कि तुम लिटरेचर बैकग्राउंड के हो तो भाई दस क्वेश्चन में कम से कम दो से तीन क्वेश्चन तो तुम आराम से बना लिए होते, फिर भी तुम्हारा तिरानवे नंबर हो जा रहा है। हम बोल रहे हैं कि प्रीलिम्स इतना कंजर्वेटिव एस्टिमेट लेकर हम चल रहे हैं, तुम फिर भी प्रीलिम्स निकाल रहे हो। इतना कंजर्वेटिव एस्टिमेट लेकर चले हुए हैं फिर भी निकाल रहे हो। अगर कैटेगरी में हो तब तो कोई दिक्कत ही नहीं है। तो फिर प्रीलिम्स क्यों नहीं निकला? प्रीलिम्स इसलिए नहीं निकला कि जो मेजर सेगमेंट है, जो साइंस वाला सेगमेंट में आपने बाईस से कम सही किया होगा, हिस्ट्री के तीस में से आपने बीस से कम सही किया होगा, या बिहार स्पेशल में सत्रह से आपने कम सही किया होगा, या करंट अफेयर में आपने बाईस से कम सही किया होगा, बाकी कोई सेगमेंट में आप मार नहीं खाए होंगे। तो आपको करना क्या है? अब पागल की तरह टेस्ट पेपर पे मत बनाने चले जाओ कि कोई टेस्ट पेपर उठाए, it is a futile exercise. अगर मानते हैं तुम पॉलिटी का और सौ क्वेश्चन बना लिए और पॉलिटी में तुम दस में ऑलरेडी तुम्हारा आठ सही हुआ, तुम कैसे आठ से ज्यादा ले सकते हो? देखो पांच से आठ करना आसान है, आठ से नौ करना बहुत मुश्किल है। तो you are simply wasting your energy my dear friend. अगर तुमको ज्योग्राफी में दस में तुमने ऑलरेडी सात सही कर दिया और फिर से ज्योग्राफी पढ़ रहे हो, you are wasting your energy my dear friends. अगर हम साइंस में कोई अगर इंजीनियरिंग बैकग्राउंड का आईआईटी का लड़का है, वो छब्बीस क्वेश्चन सही कर दिया, वो साइंस क्यों पढ़ेगा? You are wasting your energy, as simple as that. क्योंकि साइंस में जितनी तैयारी की जरूरत थी आप उस तैयारी पर पहुंच चुके हैं। अगर कोई करंट अफेयर का लड़का है, अगर वो सत्ताईस क्वेश्चन सही कर दिया, अभी भी दो दो तीन तीन मैगजीन स्पीड पढ़ रहा है, एक्स वाई प्रतियोगिता दर्पण पढ़ रहा है, क्रॉनिकल पढ़ रहा है, BCW का मैगजीन पढ़ रहा है, काहे के लिए पढ़ रहे हो तीन तीन मैगजीन? तुम्हारा करंट अफेयर अच्छा है, you are simply wasting your energy. हम क्या करते हैं कि हमारे पास सौ जूल का एनर्जी है, उस सौ जूल के एनर्जी को आप देखो कि सत्तर जूल आपने फिर वहीं पे इन्वेस्ट कर दिया जो आपका ऑलरेडी स्ट्रॉन्ग एरिया था। वहां पे बहुत तुम इन्वेस्ट करोगे तो दस परसेंट आप उसमें रिजल्ट बढ़ा सकते हो, और जो नहीं आपको सेगमेंट आता था आपने उसमें मात्र तीस जूल ऑफ एनर्जी को इन्वेस्ट किया। यहां पर स्कोप ज्यादा था, आपने यहीं पर स्कोप एनर्जी को इन्वेस्ट करते रहे और आप फेल कर जा रहे हैं। प्रीलिम्स का हम देखो एकदम दिल से बता रहे हैं और यही सच्चाई है, एक बार फॉलो करके देखो। और बहुत लोग ऐसे हैं जो BCW में कंट्रीब्यूट करते हैं, BCW में एसोसिएटेड हैं, हम लोग उनका रिजल्ट देखते हैं। अभी आपको हवा हवाई बात लग रही हो, एक बार इंप्लीमेंट करके देखो। आप इस पेपर को एनालाइज करना मेरी जान, और आप ये पाओगे कि ये जो सौ जूल तुम्हारे पास ऊर्जा है, इस सत्तर जूल को आप उस सेगमेंट में अभी दे दो। इसीलिए अभी बता रहे हैं कि अभी किया जा सकता है। अगर हिस्ट्री कमजोर है तो आप लगातार दस दिन हिस्ट्री को दे दो। अरे दुनिया में कौन ऐसा ताकत है जी, कौन ऐसा सब्जेक्ट है कि अगर हम दस दिन आठ आठ घंटा बैठ के पढ़ जाएंगे और नहीं होगा?
करंट अफेयर का तुम हवा बचाते हो, बताओ करंट अफेयर वो सब नालायक आदमी है जो दिन भर हर, हर महीना करंट अफेयर पढ़ता है और फिर फेल करेगा। हम ऑन रिकॉर्ड बोल रहे हैं। अरे करंट अफेयर हम सीधा बोल रहे हैं कि कोई एक मैगजीन लिए, मैगजीन अर्धवार्षिकी या ईयरली आता है, कितना पेज का मैगजीन है जी? 160 पेज का मैगजीन है। हम एक दिन में 16 पेज तो आराम से पढ़ सकते हैं, डाइजेस्ट कर सकते हैं। तुम मेरे साथ बैठो, हम भी बैठेंगे। हम एक दिन में 8 घंटा पढ़ रहे हैं, 8 घंटा में एक मतलब एक घंटा में 2 पेज भी हम पढ़ रहे हैं, तो 10 दिन में इस मैगजीन का हम चिथड़ा मचा के फेंक देंगे, उड़ा के फेंक देंगे। एक मैगजीन कोई करो, हम बोल रहे हैं अगर मेरी बात मानोगे तो BCW का तुम मैगजीन करना है ना, क्योंकि मल्टी कलर्ड आएगा, हमारा है तो हम जो इफर्ट डाल रहे हैं उसके लिए बोल रहे हैं, पर it is not a sacrosanct. अगर एक्स कर रहे हो पहले से तो एक्स पर भरोसा है उसको करना, वाई जेड लैम्डा पर करना। अगर नहीं किए हो तो एक बार BCW को ट्राई कर लेना, पर कोई एक मैगजीन करना। दूसरी बात, अब यहां पर जो भी वीक एरिया है, मानते हैं कि तुम्हारा साइंस वीक एरिया है, कैसे साइंस को करें? साइंस को जितने मेरे यूट्यूब पर वीडियो हैं उसको तुम कर लो, रेजोनेंस के पार्ट है तब तुम साइंस के लिए कुछ भी मत छोड़ना, जितने वीडियो डाले हैं उसको कर लो। और तर्कस किताब को उठाना, और तर्कस को ही उठाना और किसी को मत उठाना, इतनी जिम्मेवारी से बोल रहे हैं। तर्कस में जितने क्वेश्चंस डाले गए हैं उन क्वेश्चन को अटेम्प्ट करना, उसके एक्सप्लेनेशन को पढ़ लेना। पर अगर हिंदी मीडियम हो, तुम्हारे लिए तर्कस नहीं आया है, तो जो भी किताब तुम्हारा मार्केट में होगा एक्स वाई जेड जो भी तुमको ठीक लगता होगा उसको उठाना और उसके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करना। तर्कस वाले इंग्लिश मीडियम हो तो तर्कस उठाना, और कोई विकल्प नहीं है तुम्हारे पास, क्योंकि अगर उससे अच्छा होता तो हम उसको रिकमेंड करते हैं, हमें कोई ऐतराज नहीं है। अगर मानते हैं कि तुमको हिस्ट्री नहीं आता है तो हिस्ट्री में कम से कम ये करना कि हम 7 दिन कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ेंगे, हम 20 अगस्त तक कोई सब्जेक्ट नहीं पढ़ेंगे। अगर 30 क्वेश्चन हिस्ट्री में आया था और मेरा 17 से 18 क्वेश्चन सही हुआ, इसका मतलब हमको पता है कि हमारा कौन एरिया के चलते हम फेल कर गए हैं। आप 7 दिन से 10 दिन केवल हिस्ट्री पढ़ेंगे, एकदम पागल की तरह हिस्ट्री पढ़ना, और हिस्ट्री पढ़ पढ़ के कम से कम ये करना कि जो तर्कस में जितने सवाल दिए हुए हैं, जितने एक्सप्लेनेशन दिए हैं उसको कर लो, एक तुमको कॉमन थीम मिल जाएगा। तो उसका क्या हुआ, आप 7 दिन हिस्ट्री पढ़े, तर्कस उठाए। जब तर्कस में उठाइएगा तो आपको मिलेगा कि भाई एक पर्टिकुलर थीम है जहां से बीपीएससी पूछता है। तो आप देखोगे कि आप जो भी पढ़े थे वो मात्र 70% ही आप अच्छे से पढ़े थे, 30% आपको तर्कस फैक्ट दे देगा प्रीलिम्स के लिए। अब आपका हुआ 100%। अगला काम यह है कि 7 दिन आपने हिस्ट्री पढ़ा, आप 3 दिन जो तर्कस के साथ आप फिर से हिस्ट्री पढ़ेंगे और इस 10 दिन में आप हिस्ट्री को कमांड कर लेंगे। अगर 2 सब्जेक्ट वीक है तो यही प्रोसेस को तुम पूरे अगस्त तक करना, और यकीन मानो अगर सितंबर में तुम्हारा रिजल्ट नहीं आया तो आकर हमसे पूछना और बोलना कि तुमने हमको गलत गाइड किया था। बाकी पागलों की तरह टेस्ट बनाते रहो। अगर टेस्ट बनाना भी होगा तो कम से कम उस सेगमेंट का बनाना जो तुम्हारा ऑलरेडी वीक है। तो अब फिर आपके जहन में आएगा कि टेस्ट बनाना फिर उचित नहीं है। बिल्कुल टेस्ट बनाना उचित है। टेस्ट जो है आपके टेम्परामेंट को चेक करता है। इसीलिए हम लोग का जो टेस्ट सीरीज है आप उसमें बोलते हैं सर क्वेश्चन नहीं दिख रहा, हम आप दे ही नहीं रहे क्वेश्चन भाई, 2 मिनट लगता है उसको कॉपी ही तो हमको क्वेश्चन को करना है, मत करो।
हम बोल रहे हैं कि तुम उसको डाउनलोड करो, डाउनलोड करके घर पर बैठो। एक सौ निन्यानवे रुपये इसीलिए फीस रखे हैं तो उसको दो सौ निन्यानवे भी रख सकते हैं, तीन सौ निन्यानवे भी रख सकते थे, है ना। हम चाहते हैं कि तुम क्वेश्चन को डाउनलोड करो, डाउनलोड करने के बाद तुम घर पर उसको अटेम्प्ट करो, अटेम्प्ट करने के बाद उसमें डेटा को फिट करो। मेहनत का काम है, पर मेहनत का काम इतना भी मेहनत नहीं है, इतना पीड़ा नहीं होगा जितना तुम प्रीलिम्स फेल करोगे। हम चाहते हैं कि प्रीलिम्स निकालो, इतना अच्छा तुम लोग निपुण में आंसर लिखते हो कि उम्मीद कर लगता है कि आप लोग बहुत अच्छा रैंक ला सकते हैं। जब आप अच्छा रैंक लाएंगे तभी हमारा ग्रोथ है, आप हमारी ग्रोथ आप पर निर्भर करती है, इसलिए हम लोग उस पर इन्वेस्ट कर रहे हैं। तो बस मेरा यही कहना है कि इस तरह का स्ट्रेटजी अपनाना। अब देखो, अब हिस्ट्री तुमने कर लिया, तो हिस्ट्री करने के बाद हिस्ट्री को तुमने तर्कस से क्लब किया, उसके बाद BCW के टेस्ट सीरीज में जाना और जो हिस्ट्री वाला सेक्शनल टेस्ट है वहाँ पे पचास क्वेश्चन है, फिर उसको अटेम्प्ट कर लेना। साइंस कमजोर है, साइंस के बाद तर्कस के साथ क्लब करना, BCW के टेस्ट सीरीज में जाना, वहाँ पे सेक्शनल टेस्ट को अटेम्प्ट कर लेना। फिर अगर बिहार स्पेशल कमजोर है तो वीडियो करना, तर्कस देखना, सेक्शनल टेस्ट जाके अटेम्प्ट कर लेना। फिर यकीन मानो वो सब्जेक्ट और एरिया तुम्हारा इतना स्ट्रांग हो जाएगा कि वही तुम्हारा सिलेक्शन दिलाएगा। बाकी तो फिजूल की बातें हैं। Signing off for the day, Rohit.